कोरोना के बारे में आपको ढेर सारे जानकारियाँ मिलेगा। कोरोना में सबसे पहले कोरोना देश में कहाँ आया, किस जगह पर आया, कौन सा व्यक्ति पहले मारा, भारत में क्यों आया। वीडियो के अंत तक आप बन रहे, पूरी जानकारी आपको मिलेगा कि कोरोना क्यों आया, कैसे आया। तक ले मेरे वीडियो के अंत तक आप बन रहे, पूरी जानकारी आपको मिलेगा। जी हाँ
ना, कोरोना सबसे पहले कब आया और कहां पर सबसे पहले आया? जी मैं आपको बता देता हूं कि चीन में आया, आप लोग भी जानते होंगे, लेकिन चीन में कौन सा शहर में, यानी कि चीन तो बहुत बड़ा है, लेकिन किस शहर में? वुहान शहर, वुहान शहर में चीन में आया। और किस समय आया? दो हज़ार उन्नीस में आया। जी हाँ, अगर पहले से पता था मैं चार सेकंड जरूर लिख सकते हैं। मैं के पास कोरोना वायरस घुस गया आपके शरीर में, तो सबसे पहले आपको किस शरीर के पार्ट को वह खत्म करेगा, यानी कि कोरोना वायरस का क्या मतलब है आपके शरीर में अंदर घुसने से, किसके कारण लोग मरते हैं? जी हाँ, कोरोना वायरस सबसे पहले आपको फेफड़ों को खत्म करता है, जो कि फेफड़ों को खत्म करने के बाद आप मर जाते हैं। मेरे वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब। भारत में भारत में पहली बार कोरोना कहाँ पर आया था, कौन सा राज्य में आया था, कौन से जगह में पहली बार कोरोना आया था? जी हाँ, पहली बार कोरोना केरल में आया था। उसके पहले भारत में कोरोना नहीं था। केरल में पहली बार कोरोना दर्ज किया गया कि भारत में कोरोना आ चुका है। जी हाँ, मेरी वीडियो में भारत में कौन सा एक ऐसा जगह है जहां पर कोरोना नहीं पहुंच पाया, यानी कि वहां कोरोना एक भी नहीं पॉजिटिव पाया गया व्यक्ति को, वहां पर कोरोना नहीं जा पहुंचा पहुंचा। उस जगह का क्या नाम है? उस जगह का नाम है लक्षद्वीप, जो कि भारत का केंद्र शासित प्रदेश में से आते हैं। लक्षद्वीप में एक भी कोरोना पॉजिटिव नहीं पाया गया, यानी कि कोरोना एक भी वहां पर नहीं है मेरे देश में, यानी कि भारत देश में कोरोना पॉजिटिव सबसे पहले केरल में पाया गया। लेकिन सबसे पहले कोरोना काल में, यानी कोरोना से किस व्यक्ति का मौत हुआ, कहां पर मौत हुआ, किस जगह पर, यानी कि कर्नाटक में सबसे पहले कोरोना से मृत्यु हुआ, जो कि पहली बार कर्नाटक में मृत्यु हुआ और केरल में पहली बार पॉजिटिव हुआ। मेरे वीडियो अच्छा, कोरोना काल में सबसे पहले, यानी कि सबसे पहले कोरोना काल में जो कि कर्फ्यू आदमियों के बीच लगाया गया, वो कब लगाया गया, किस तारीख को लगाया गया? पहली बार कोरोना काल में कर्फ्यू, जी हाँ, बाईस मार्च को दो हज़ार बीस में कर्फ्यू पहली बार लगाया गया, जो कि बहुत अधिक दिन अधिक दिन तक ले कर्फ्यू चला।
शून्य का खोज किस व्यक्ति ने किया है? जो कि जीरो जीरो का खोज किस व्यक्ति ने किया था, उस व्यक्ति का क्या नाम है, वह कहाँ के रहने वाले हैं? जी हाँ, उस व्यक्ति का नाम है आर्यभट्ट। आर्यभट्ट उस व्यक्ति का नाम है जो कि भारत के हैं। भारत में किस जगह के? वह बिहार के। और बिहार में किस जगह के? बिहार का राजधानी कहाँ है? पटना। वह पटना को भारत को अच्छे तरह से बनाते हुए कौन सा व्यक्ति भारत को अच्छे तरह से लेकर आया और वहां सजाया भारत को? यह नहीं कि कोई सामान है कि उसे सजा दिए। भारत किस प्रकार से भारत चलेगा, कौन सा विधि लगेगा, क्या होगा, किस तरह से भारत अच्छा लगेगा, इसको कौन सा व्यक्ति आगे लेके आए, इस व्यक्ति का नाम है राजा राम मोहन राय ने, जो कि हिंदू धर्म को भी, जो वेद होता है जो हम लोगों को पूजा पाठ करने के लिए बताता है कि आप इस प्रकार से पूजा पाठ करें, इस विधि से पूजा पाठ करें, इसका पूरा सच्चाई किस व्यक्ति ने लिखा है, उस व्यक्ति का क्या नाम है जो वेद को लिखे हुए हैं, वेद को समझाए हुए हैं पूरे अर्थ अच्छे तरह से, उन व्यक्ति का नाम है स्वामी दयाना दयानंद द्वारा यहाँ समझाया गया है वेदों को। स्वामी को कोरोना को महामारी घोषित कौन सा राज्य पहली बार घोषित कर दिया कि यह कोरोना है, यह एक महामारी है जिससे कि हैजा की तरह यह आदमी मरते हैं इससे और मरेंगे। यह हरियाणा के सरकार ने कहा कि कोरोना एक महामारी है जो कि आदमी इससे बहुत अधिक मरेंगे और मरे भी हैं। मेरे वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।